नमस्कार, स्वागत सभी का एक और वीडियो में, अब डेट आया है M.G.A.H.V. यूरिवेस्टी महराष्ट की तरफ से, यानि के महतना गांधी अंतराष्टी हिंदी विश्विजाले की तरफ से, जहां डेट्स आपको पहले से ही मालूम थी PhD प्रवेश परिक्षा की, लेकि किस समय, किस विशय का पेपर होगा, उसकी जानकारी नहीं थी, और पेपर ऑनलाइन होगा, ये भी आपको जानकारी थी, लेकिन पेपर किस प्रकार से देना है, ये जानकारी नहीं थी, तो ये दोनों जानकारी मैं आपको दूँगा इस वीडियो में, तो वीडियो को अप बतलाव हुए हैं। क्या बतलाव हुए है उसकी बाहत हमें करूंगा उस next वीडियो में। और साथ ही साथ है इस वीडियो के last में ये भी बताऊंगा कि आपको mock test देना है या नहीं देना है और यदी mock test देते हैं तो क्या लाव होगा और यदी आप mock test नहीं देते हैं परवेश परिक्षा से पहले तो क्या आपको नुकसान हो सकता है इस विश्विदाले की परवेश परिक्षा के लिए ठीक है तो चलते हैं शिरूर और हाँ जो भी जानकारी आपको दूगा सभी जानकारी विश्विदाले की वेबसाइट पर है 10, 11, 12, October 2021 इन 3 dates में होंगी WHO की परिक्षा हैं इस बात को दृहान से सुन लीजे, लिख लीजे, कहीं है रेकौर्ड कर लीजे, समय है सुभा 9.30 से लेकर सुभा 11 तक यानि कि 90 मिनट सुभा साड़े नौ से लेकर ग्यारा बजे के बीच में तारीख है दस सक्टूबर और दिन है रवीवार इस दिन आपकी परवेश परिक्षा पीएच डी महत्मा गादिया अलतराष्टे हिंदे विश्वे दाले 212 की सेचने का पेपर वन होगा क्योंकि पेपर दो होंगे पार्ट बन पार्ट टू दस अक्टूबर सुभा साड़े नौ बजे से लेकर ग्यारा बजे के बीच में पेपर बन होगा इस बात को ध्यान से सुन लीजिए समझ लीजिए सभी विश्यों का पेपर एक दिर एक ही समय रखा गया है कमेंट करके बताईएगा कि इस डिसिजन से आपको लाब होगा या हानी होगी बेनिफिट होगा या फिर बबंडर मचेगा क्यूंकि इस वीडियो में देखना आप लोग कमेंट करेंगे और क्या कमेंट करेंगे कि हमने एक से जादा विश्य में अपलाई किया है लेकिन एक समय में दो एकजाम कैसे देंगे इसका जवाब मेरे पास तो नहीं है हाँ डिस्क्रिप्शन वाउक्स में कुछ फोन नंबर में दुँगा आपको आप उनसे संपर्क जरूर कर सकते हैं और आपकी समस्य का समाधान वही व्यक्ति कर सकते हैं जिनके विवे नंबर है चाहे दिकारी हो चाहे सिक्षक हो या काउंसलर हो या वॉलिंटियर हो तो आपने सुन लिया पेपर वन पी एजडी एंट्रेस एग्जामिनेशन एमजी एच्वी उन्वेस्टी दस अक्टूबर को होगा आपने जिस भी विशे में अपलाई किया है समय है 90 मिनट का ठीक अब चलते हैं पेपर सेकंड को लेकर पेपर सेकंड दस ग्यारा बारा अक्टूबर को समझ लीजेगा बिना सुने समझे कमेंट मत कर दीजेगा इस बात को गौर से दिमाग में डाल लीजे कहीं पर लिख लीजे दस अक्टूबर दुपहर एक बजे से दो धाई बजे के बीच में पहला पेपर 90 मिनट का होगा दूसरा पेपर जो आपके सब्जेक्ट का होगा वह भी 90 मिनट का होगा पेपर का पैटर्न, स्टाइल, क्राइटेरिया, प्रारूप मैं नेक्स वीडियो में बताऊंगा इस वीडियो में नहीं बताऊंगा एक वीडियो में सब कुछ बताना संभव नहीं है पर आप उनको देख कर समझ पाए ये तो कत्ताई संभव नहीं है दस अक्टूबर दुपहर एक बज़े से लेकर धाई बज़े के बीच में जिस सब्जेक्ट का पिएजडी का सेकंड पेपर होगा सब्जेक्ट के नाम सुन लीजिए नाट्टे कलाशास्त्र पहला दूसरा है इसमें दर्शन शास्त्र तीसरा है इसमें परवासन एवं डायस्पोरा चौथा है इसमें इन्फोर्मेटिक एंड लेंग्विज एंजिनेरिंग और पांचवा है इसमें चीनी भाषा है यह पेपर यह पांच पेपर दस अक्टूबर को दुपहर एक से लेकर धाई के बीच में होगे पेपर सेकंड पिएजडी परवेश परिक्षा दस अक्टूबर की सेकंड स्रिफ्ट समय है साम साड़े चार बज़े से लेकर साम छे बज़े तक इस समय में चार सब्जेक्ट के पेपर लिए जाएंगे भाषा परदूग की भाषा विज्ञान भाषा शिक्षन और साती साथ गांधी एवं शांती अध्यां तो दस सब्जेक्ट की परवेश परिक्षा ली जाएगी अब चलते हैं ग्यारा अक्टूबर पहली सिफ्ट समय सुभा साड़े नौ से लेकर ग्यारा बज़े के बीच में जिस सब्जेक्ट अपेपर होगा बहुत दो हैं पहला है फ्रांसिसी जो फ्रेंच इसे बोलते हैं फ्रां अक्टूबर की सेकंड शिफ्ट में भाषा शिक्षन भाषा परदूग की और भाषा विज्ञान ये तीनों ही विशय हिंदी से ही निकले हैं लेकिन हिंदी साहित नहीं है इसलिए कंफ्यूज मत होईएगा आपने हिंदी साहित भरा है तो पेपर आपका होगा 11 से लेकर दुपहर धाई बजे के बीच में तीन सब्जेक की परवेश परिक्षा रखी गई है 11 अक्टूबर सेकंड शिफ्ट दुपहर एक बजे से लेकर धाई बजे के बीच में पेपर होगा आपका इसके अंतरगत एक दो तीन सौरी चार विशय इसमें तीन विशय परवेश परिक्षा 11 अक्टूबर एक बजे से डाई बजे के बीच में रखी गई है पेपर नब्बे मिनट का होगा पेपर में नेडिम मार्किंग है या नहीं उसके बाद बात में करेंगे 11 अक्टूबर की तीसरी और लास्ट शिफ्ट शाम साड़े चार बजे से लेकर अच्शाम 6 बजे के बीच की इस सब्जेक्ट के इसके अंद्रगत पेपर दो विश्यों का रखा गया है पहला है फिल्म अध्यान दूसरा है सिख्षा शास्त्र पहला है फिल्म अध्यान यानि कि फिल्म इस्टडीस और दूसरा एजूकेशन 11 अब 12 अक्टूबर जो कि ल दलित एवं जन जाते अध्यान संस्क्रित एवं दलित एवं जन जाते अध्यान इन दो विश्यों की PhD की परवेश परिक्षा 12 अक्टूबर सुभा साड़े नौ से 11 बजे के बीच में रखे गई है 12 अक्टूबर सेकिंड सिफ्ट समय दुपहर एक बजे से लेकर धाई बजे अध्यान 12 अक्टूबर तो पहल एक बजे से धाई बजे के बीच में तीसरी और लाश्ट शिफ्ट 12 अक्टूबर की है साड़े चार बजे से लेकर शाम छे बजे तक दो सब्जेक के पेपर रखे गए है ट्रांसलेशन यानिके अनुवाद अध्यान और इस्पैनिश ट्र ये विश्विद्याले से संपर कीजेगा मैंने जो सूचना दी है उसको लेकर आपको कोई कंफ्यूजन हो कोई द्वंध हो कोई आज पश्टिता हो तो कमेंड करके आप मुझसे सवाल कर सकते हैं इस बात का ध्यान रखेगा इसी के साथ साथ एक बात और समझ लीजे पेप ऐटक्टॉप, कमप्यूटर, टैस्टॉप, स्मार्टफोन किसी का भी यूज़ कर सकते हैं इन चारू डिवाइस में से किसी एक का रखत देना अनिवार्य है, मैंडटरी है और मुझ टेस्ट का डेट समय और टाइणिंग सून लीजे allen का डेट समय हैं साथ अक्टूबर और 8 October, 7 October, 8 October, किसी भी एक दिन आप mock test दे सकते हैं, और mock test आप जिस भी device से देंगे, चाहे phone है, चाहे laptop है, desktop है, या tab है, सोरी tab भूल गया था, चारों में से किसी भी एक device का use कीजिएगा, और एक नहीं, तीन बातों का विशेज द्यान रखेगा, जब आप mock test देंगे, जिस device से mock test देंगे आप, उसी device से entrance examination भी दीजिएगा, पहली चीज, जिस इस्थान से आप mock test देंगे, उसके background दिख रहा है, ऐसा background नहीं चलेगा, plain background चलेगा, और वह भी white background चलेगा, इस बात का ध्यान रखेगा, तीसरी चीज, आप जिस भी device से अपना entrance examination देंगे, उसका camera और उ माइक काम नहीं करता है, तो उस device का परियोग मत कीजिएगा, इस बात का विशेश रुक्सितान रखेगा, चौथी और बहुत ज़्यादा महत्पूर्ण चीज, कि exam देते वक्त, mock test को छोड़ दीजे, main exam देते वक्त, आपका यदि internet connection चला जाता है, आपका phone यदि hang होता है, आपका यदि data खतम होता है, या कोई भी तकनी की समस्या होती है, जिसके कारण आपको logout होना पड़ता है, या आपका exam stop हो जाता है, उस condition में विश्विदाले परशाशन की कोई भी जिम्मेदारी नहीं है, आपके disqualify होने पर, या reject होने पर, यह फैसला कैसा है, यह भी comment कर पहली बार online exam दे रहे हों, उनको बहुत सी समस्या हैंगी, online exam कैसे दें, phone से कैसे दें, laptop से कैसे दें, desktop से कैसे दें, tab से कैसे दें, तो मैंने लगवत 3 या 4 महिने पल एक वीडियो बनाया था, online exam को लेकर, 25 या 30 मिनट का वीडियो है, detail में बनाया था, उसको देख लीजिए चाहिए, earphone का use करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, extra camera लगाना चाहिए, filter लगाना चाहिए, नहीं, इस सारी जानकारी बारी की से उसमें समझाई है, उस वीडियो को देख लीजिएगा, description box में मिल जायेगा, नहीं तो मेरे चैनल पर वीजिट कर सकते हैं, next वीडियो का वीडियो आप से छूट जाएंगे, क्योंकि अब एक विशेश केटेगरी वर्ग के लिए ही वीडियो बनाये जाएंगे, admission के इतर, क्योंकि अब आपकी classes भी start होने वाली है, पढ़ाई भी start होने वाली, अब उसकी बात करेंगे, research की बात करेंगे, इंडिया के लेवल की ब उसके membership ले चुके हैं, दो दिन के अंतरगत, तो आप भी चाते हैं कि आप उस परकार के वीडियो में शामिल हो, और direct मुझसे connect हो पाएं, तो चैनल की membership लीजिए, ये मेरी कोई आप से appeal नहीं है, नहीं आवेदन है, एक बात है, मानना, नहीं मानना, आपका decision है, चलता किसी और वीडियो के लिए आप बेट कर रहे हैं, और लोग भी उनका वीडियो बनाना है, फिर next वीडियो बर्धा विश्विदाले का एक और entrance के हम उसमें बात्चित करेंगे, बहुत बहुत धनेवार समय देने के लिए, जैहिन, जैभारत, सलाँ